हेलो दोस्तों, मैं हूँ रेनू, स्वागत करती हूँ आपका अपने किचन में। आज मैं आपके लिए बनाऊंगी भरवा बैंगन की रेसिपी। ये मराठी भरवा बैंगन की रेसिपी है। यहाँ पे मैंने छोटे वाले आधा किलो बैंगन लिए, उसको मैंने सिरके वाले पानी में आधा घंटे के लिए रखा है। फिर उसको अच्छे पानी से दो तीन बार वॉश किया है। तब इस बैंगन को हम सब्जी के लिए यूज़ करेंगे। इस बैंगन के अंदर एक स्पेशल मसाला जाता है, तो वो कैसे बनता है तो वो हम देख लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने थ्री टेबल स्पून फ्रेश कोकोनट लिया है और साथ ही मिलेंगे थ्री टेबल स्पून हरा धनिया और एक हरी मिर्च डाल के इसका हम दरदरा पेस्ट बना लेंगे। पानी बिल्कुल नहीं डालना है। तो ये पेस्ट कुछ इस तरीके से बन जाएगा। अब इसे हम प्लेट में निकाल लेते हैं। अब इसी मसाले के अंदर बाकी के मसाले जाएंगे। तो यहाँ पे डाल रही हूँ मैं डेढ़ टेबल स्पून बेसन।
तो यहाँ पे हमने भुना हुआ बेसन लिया है और अब डालेंगे डेढ़ टेबल स्पून मूंगफली का पाउडर, जिसको मैंने हल्का सा रोस्ट किया था मूंगफली को, फिर ठंडा किया, फिर उसको पीस के उसका पाउडर बनाया मैंने।
हाफ टी स्पून हल्दी डालेंगे, डेढ़ टी स्पून डालेंगे कश्मीरी मिर्च का पाउडर। यदि आप तीखा खाते हो तो दो टीस्पून भी आप डाल सकते हो। दो टेबल स्पून भर के डालेंगे घर का पिसा हुआ धनिया पाउडर। एक टेबल स्पून भर के डालूंगी मैं अमचूर पाउडर और एक टेबल स्पून भर के डालूंगी मैं नमक। लेकिन नमक आप एक बार जब मसाला बनाओगे तो एक बार चेक कर लेना, यदि आपको कम लग रहा हो तो नमक आप और ऐड कर लेना। और अब इस मसाले को अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। और इस मसाले को और भी टेस्टी बनाने के लिए यहाँ पे मैं डाल रही हूँ एक चम्मच भर के आम का अचार का मसाला। थोड़ा सा तेल उसके साथ मैं लूँगी ताकि हमारा मसाला थोड़ा गीला हो सके। इसको अब हम हल्के हाथ से मिक्स कर लेंगे तो तैयार हो गया हमारा बैंगन का भरवा मसाला। और ये हमारे बैंगन, इसको धो के हमने अच्छे तरीके से सुखा लिया है। अब इसके अंदर हमें कट लगाना है, तो कट हमें पीछे की तरफ से प्लस का साइन बनाना है। जब हम बैंगन को पीछे से काटेंगे तो इसके अंदर हम उंगली से नमक लगाएंगे इस तरीके से। तो ये किस लिए लगाएंगे, नमक लगाने से क्या होता है, जो हम इसके अंदर मसाला भरेंगे वो मसाला बैंगन के अंदर चिपकेगा और बाहर नहीं आएगा। तो इस तरीके से कट करके हमने बैंगन के अंदर मसाला भरना है। तो ये हमारा मसाला बनके तैयार है। बैंगन में भरने से पहले इसके अंदर हम एक चम्मच पानी डालेंगे, उसके बाद इस मसाले को बैंगन के अंदर भरेंगे। तो एक टिप है, इसके अंदर आपको एक चम्मच पानी डाल के बैंगन के अंदर इस मसाले को भरना है। इससे मसाला हमारा बैंगन से बाहर नहीं आएगा। और बैंगन के अंदर हम अच्छे तरीके से मसाले को दबा दबा के भरेंगे। तो देखिए इस तरीके से सारे बैंगन के अंदर हमने मसाला भर लिया और ये थोड़ा सा मसाला बच गया है, इसको हम बैंगन के अंदर ऊपर से बाद में डालेंगे। एक पैन में डालेंगे पाँच से छः टेबल स्पून सरसों का ऑयल। मैं बैंगन को सरसों के ऑयल में बनाना पसंद करती हूँ, तो इसलिए मैं सरसों का तेल डाल रही हूँ। आप चाहो तो रिफाइंड ऑयल भी डाल सकते हो। जब तेल गर्म हो जाएगा तब डालेंगे एक चम्मच भर के जीरा और साथ ही में डाल देंगे पाँच से छः हरी मिर्च जिसको मैंने स्लिट करके डाला है और आठ से दस करी पत्ते और ये एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट भी डालेंगे। और यदि आपके पास फ्रेश अदरक और लहसुन बारीक कटे हुए हों तो आप वो भी डालें ना, उससे टेस्ट अच्छा आएगा। अब इन मसालों को अच्छी तरीके से चला लेंगे। फिर इसी मसाले के अंदर हम डाल देंगे बैंगन जो हमने भर के रखे थे और धीरे धीरे करके डालेंगे हम। अब इन बैंगन को हमें ढक के पकाना और बीच बीच में हम एक दो बार चेक भी करते रहेंगे। और इस बैंगन को हम स्लो फ्लेम पे ही पकाएंगे।
तो लगभग 15 से 20 मिनट हो गए हैं, एक बार ढक्कन खोल के हम चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमारे बैंगन 80 परसेंट तक कुक हो चुके हैं। तो अब हम डालेंगे जो बाकी का जो सूखा मसाला था और थोड़ी सी हम डालेंगे इसके अंदर वन फोर टी स्पून हींग। तो हींग को हमें तड़के में नहीं डालना, हींग को हम इसी टाइम पे डालेंगे तो इससे हींग का फ्लेवर और भी अच्छा आता है। और ड्राई वाला मसाला डालने के बाद बैंगन को हम पाँच मिनट तक दम पे रखेंगे ताकि सारा मसाला जो हमने डाला है वो भी कुक हो जाए। तो देखिए फ्रेंड्स, बन के तैयार हो गए हमारे मराठी या महाराष्ट्रियन बैंगन। और इन बैंगन को आप ठंडा करके एयर टाइट बॉक्स में रखेंगे तो ये पंद्रह से बीस दिन तक आपके ख़राब नहीं होंगे। और इस बैंगन को आप पराठे के साथ खाएं, दाल चावल के साथ खाएं या Travelling में भी लेके जा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आज की रेसिपी कैसी लगी आप हमें कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा और अच्छी लगती हो तो हमारे चैनल को लाइक करें, SHARE करें, Subscribe करना मत भूलिएगा। तो आइए बैंगन को हम सर्व कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, अभी आपसे विदा लेते हैं, मिलते हैं किसी एक नई रेसिपी के साथ में। तब तक हैप्पी कुकिंग।